हेलो दुस्तों नमस्कार आज हम जो है LED बल्ब बनाने वाले हैं हमाँ पास 9 वोल्ट का डिसको वल्ब है डिसको वल्ब में हम 12 वोल्ट की LED अचाईच करेंगे यह LED DC है 12 वोल्ट से चलने वाली है तो चलिए दूस्तों शुरू करते हैं हमने सोल्डिंग आयरन को लगाते हैं और LED को बल्ब में लगाते हैं तो यह देखिए दोस्तों हमारा नया सोल्डिंग आयरन और फ्लक्स भी है साथ में तो चलिए इसे यूज करते हैं तो पहले हम क्या करेंगे LED को इसमें अटेज करेंगे तो इसमें थोड़ा सा सोल्डिंग आयरन लगा लेते हैं अब दोस्तों प्राब्लम यह आ रही है कि इसका वायर थोड़ा छोटा है बल्ब का तो इसमें हमें और बल्ब और वायर अलग से अटेज करना पड़ेगा तो सोल्डिंग आयरन करने में हमें असानी होगी कि देखिए दुस्तों पहले हम क्या करते हैं इसका इस्टेंड मना लेते हैं क्योंकि सोड़ी आयरन रखने में प्राब्लम हो रही है तो भी इसके इस्टेंड को हम इंस्टॉल कर लेते हैं तो यह देखिए हमारा इस्टेंड जो इंस्टॉल हो गया है तो चलिए दोस्तों अपने सोल्डिंग आयरन को हम इस्टेंड में रख देते हैं और अपना काम सुरू करते हैं वायर कटर से पहले थोड़ा सा वायर हमने ले लिया उसमें अटेच कर दिया है अब इसमें टेपिंग करेंगे जिससे आपस में सौर्ट सर्किट ना हो तो देख सकते हैं इसमें हमने टेप लगा दिया है दोस्तों अब इसमें पॉजिटिव निगेटिव का ध्यान रखना है आपको जब अब लेडी एटाइच करेंगे तो अब कर दो कि दोस्तों अलेडी बल में हम अपना वार जो है लगा रहे हैं कि बहुत ही सावधानी से सोल्डिंग करनी है तार इदर उधर टेच करेगा तो सौर्ट सर्किट हो सकता है आपका लेडी खराब दियो सकता है इसके कहीं दर उधर वार टेच नहीं करना चाहिए जहां आपको लगाना है वहीं कि समाल कर केरफूली लगाई है कि देखी दोस्तों हामने वार जो है एलेटी में लगा दिया है हुआ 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 कि देखी दोस्तों हमारा एलेटी बब्व जलके रेडी हो गया है अब इसको में ग्लू गन की साहता से इसमें अटेच कर देना है आप इसमें जो है एक कवर भी लगा सकते हैं बल्प का हमारे पास कवर नहीं है कवर लगा देंगे तो जो रोशनी है वो थोड़ा इसमूथ हो जाएगी और देखने में अच्छा लगेगा ऐसे रोशनी ऐसे डारेक्ट एलेडी बल्प की रोशनी आखों में चुपती है इसलिए इसकी इसमूथनेस रोशनी में लाइट में इसमूथनेस लाने के लिए एक बल्प का कवर लगाना ज़रूरी होता है तो चल कि देखें दूस्तों हमारी एलेडी यह है लोगन इसमें थोड़ा सा पेश्ट लगा देते हैं और अटेच कर देते हैं कि देखें हमारी यह रेडी हो गई है थोड़ा सा पीछे साइड से भी गलू गन्नम का यह यूज़ कर देते हैं कि देखें हैं थे दूस्तों है प्रफली लोगन्न कई उसी यह इसमें और आईडी को इसमें पेश कर दिया है कि अब हमारी एलेडी जो है वोड़ी रेडी हो गई है चलिए इसे जलाकर चिक करते हैं अब हमारी उसके बाद जलाकर चिक करते हैं कि अब हुआ कि अब हुआ कि अब हुआ अब हुआ है और यह हमारी एलेडी जल कर तयार हो गई है इसे आप कहीं भी लगा सकते हैं इसके पूर वसकावर लगानी की देरी है यह हो गया यह आपकी रेडी नोवड की तयार हो गई है तो हमाई वीडियो दूस्तों कैसे लगा जरूर बता है मिलते हैं नेक्स रूडियो में तफिक नमस्कार